आम का अचार खाना सबी को पसंद होता है तो चलिए आज बनाते क отлич some 2 special अचार वह भी मेरी ममझी के बहुत ही special हुआ करते थे तो चलिए सबसे पहले आम का ओपर का पाट होता है उसे थोड़ा सा ढ़ाट کر देंगे और इस तरीके से निकाल लेंगे और मैं आपके साथ आज एक टिप शेयर करूँगी जिससे कि आपका अचार सालो साल चलेगा और ये टिप आपको कभी किसी ने नहीं बताई होगी तो सबसे पहले चलिए अचार के लिए कटिंग कर लेते और जो गुठली पे गुदा लगा रह जाता है उससे आप दूसरा चार भी डाल सकते तो वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी तो सबसे पहले हम यहां नमक डाल देंगे नमक जो होता है वो प्रिजर्व करने का काम करता है चार को तो अच्छे से डालिएगा नमक और हल्दी डालके हम इसे रात भर के लिए रख देंगे यहां दो आम को मैंने छील के ले लिया और बाकी जो भी गुटली पे गुदा बचा हुआ था उसको मैंने ले लिया था तो बस छिले हुए आम चाहिए हमें जिससे की हम एक बहुत ही स्पेशल सा अचार डालेंगे और इस अचार की विशेष्टा यह है कि इसमें तेल बिल्क इस तरीके के अचार बहुत सारे लोग खाना पसंद करते हैं तो यहां देखिए लंबे लंबे पीसेज में पहले आम को कट करेंगे फिर चोटे चोटे पीसेज में कट करेंगे आप चाहें तो इसे कद्दू कस भी कर सकते हैं क्योंकि यह अचार आप बहुत चीजों के लिए उसी से यह अचार बहुत ही रेस्टी बनता है तो यहां नमक डालेंगे जैसे कि नमक मैंने बताया अचार को प्रिजर्व करने का काम करता है तो ठीक से इसमें नमक डालिए और यह भी जो है पानी चोड़ेगा और इसका पानी आपको सेफ करके रखना होगा क्योंकि कि हम बाद में अचार बनाती समय हम इसका यूज कर सकते तो चलिए मैं आप लोग के साथ एक टिप शेयर कर देती हूं तो यहां देखिए इस तरीके की जब गुठली अचार के अंदर यानि आम के अंदर होती है तो वह अचार बहुत लॉंग टाइम तक के लिए नहीं चल साल या फिर दो साल तक भी आप सेफ करके रख सकते हैं तो इस टाइप की जब आपको गुठली का अचार डालना हो तो आप थोड़ा ही डाले खाक खुके उसे खदम करने बस इतना ही आपको बताऊंगी और यह टिप आप लोग के लिए बहुत ही कारगर से दोगी तो यह दूसरा देना है और अचार जो है इस तरीके से पानी छोड़ चुका है यह देखिए यह इतना पानी रिलीज हो चुका है नमक डालने की वज़े से आप आम के पीसे को मैं इस प्लेट पे निकाल ले रही हूं और आप जब धूप में जाए तो इसको एक कपड़े पे अच चाके नहीं रखना है तो चलिए अब इस अचार को हम धूप में सुखाने के लिए चलते हैं आम थोड़े थे तो पानी भी थोड़ा निकला है अब हम इसे सेफ करके रख लेंगे और यहां देखिए दो से तीन खंटे की धूप में अच्छे से आम सूख गए थे क्योंकि ऐसे दोप है बहुत देख चलिए इसके अब मसाला तैयार कर लेते तो यहां एक बड़ा चममच मैंने बड़ी वाली सरसोली यानि से मस्टर्ड सीट भी कह सकते हैं साथ ही एक बड़ा चममच मैंने मेथी दाना लिया है और चोटा चममची में इसमें जीरा लूगी तो जो जाए ऐसा नहीं भूनना है हलका सा भूनेंगे जिससे कि अच्छे से पिस सके और इनमें एक फ्लेवर भी आ जाएगा तो बस अब इससे जाल लेंगे जार के अंदर और दर दर आसा इसे पीस लेंगे बिल्कुल ऐसा चलिए अभी दिखाते हूं पीसने के बाद आपको इस तरीके का दरदरा मसाला जब हम अचार में डालते हैं तो उसमें बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है और यह सारा का सारा मसाला इस अचार में पढ़ जाएगा अभी मैंने थोड़ा सा बचाए लेकिन वह मैं एड कर दूंगी बाद में आपकुछ ऐसे मसाले जिने भू बहुत अच्छा टेस्ट आता है कलाँ जी आप आम के अचार में जरूर जरूर डाले और यहां आप सूखी लाल मिर्चेबीस में एड कर सकते हैं तेल को मैंने पहले से गरम कर लिया था और ठंडा कर लिया था और यह मस्टर्ड ओयल है आप अच्छा अच्छा टेस्ट आत मिर्च तीखी बाली और ही चार की रानी करूए फोल्स चाले जटठ बन की की हम से इस नियूद्ध धने बखके प्रणा को सब्सक्राइब क्षेभरणी फाल 2 तरीक से इक दें जरूर्ड बन गाएगा जो कि दीशी डि donnीम हम उती है जचाल में suit। सब आपकी बहुत तारीफ करेंगे बाँ बाई